हाय ऑल, मैं हूँ Reetika और आज हम लोग बनाएँगे आलू की सब्ज़ी, वो भी खड़े मसाले के साथ और बहुत ही टेस्टी बनने वाली है ये सब्ज़ी। तो इनकेस आपके घर में कोई गेस्ट आ रहे हों और आपके पास ऑप्शन में सिर्फ आलू है तो आप ये सब्ज़ी ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही शाही ऑप्शन रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। तो इस तरीके का आलू का सब्जी ये बनाने के लिए हमने ले लिया है यहाँ पे लहसुन, मिर्ची, काली मिर्च, तेज़पत्ता, दालचीनी, थोड़ा सा लौंग ले लिया है, इलायची ले लिया है, जीरा ले लिया है। अगर आपके पास बड़ी वाली इलायची है तो आप वो भी ले सकते हैं। और यहाँ पे कुकर को रख दिया है गैस पे, उस पर डाल दिया है मैंने तेल। तेल को गर्म होने देंगे। सरसों का तेल डाला हुआ है, तेल का क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा इसमें रखना होता है नॉर्मल सब्जी से। और तेल गर्म होने के बाद इसमें डाल दिया है हमने प्याज। प्याज को हम फ्राई करेंगे, बहुत ज़्यादा हमें प्याज को भुनना नहीं है, इसका कलर हमें नहीं चेंज करना है, बस हल्का सा इसको सॉफ्ट होने देंगे। उसके बाद हम इसमें डाल दिए तेज़पत्ता और लहसुन। लहसुन ध्यान रहे हमने हमें खड़ा ही लहसुन यूज़ करना है, इसको पीसना नहीं है या खल में डाल के कूचना नहीं है, कुछ भी नहीं करना है। और ऐसे खड़े मिर्च हम इसमें डाल देंगे, ये देखिए। और जो हमने खड़े मसाले लिए थे, जीरा, काली मिर्च, जो भी मसाले हैं, सारे मसाले उठा के हम इस तरीके से कुकर में डाल देंगे। और प्याज को हमें भुनना नहीं है। प्याज डालने के बाद जैसे ही प्याज सॉफ्ट होगा, हम सारे मसाले जो भी हमारे पास खड़े मसाले हैं, सब मसाले इस तरीके से इसमें डाल देंगे। गाइज़, ये सब्जी बनाने में एफर्ट बहुत कम लगता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। इसको आप लोग रोटी, पराठे, पूड़ी या राइस के साथ भी खा सकते हैं। तो सारे मसाले डालने के बाद हल्का सा इसको हम एक से डेढ़ मिनट तक इसको पकाएंगे धीमी आंच पे। उसके बाद जो आलू हमने कट करके रखा है, आलू इसमें डाल देंगे। आलू डालने के बाद इसको थोड़ा सा हमें मिलाना है अच्छे से मसाले के साथ। उसके बाद इसमें डाल देंगे हम, ये देखिए, टमाटर कट करके, और इसको अच्छे से अब हम भुनेंगे। ये सब्जी जो है सूखी रहती है, बहुत ज़्यादा ग्रेवी इसमें नहीं रहेगा। तो अगर आपको ग्रेवी की ज़रूरत है तो आप थोड़ा बहुत पानी भी डाल सकते हैं। और इस टाइम इस पर नॉर्मल से मसाले जैसे नमक और हल्दी या कोई गरम मसाला पाउडर आपके पास है जो आपको पसंद है, वो सब आप इसमें डाल सकते हैं। और मसालों को आलू के साथ अच्छे से मिला लेंगे। तो सब कुछ अच्छे से मिलाने के बाद हम कुकर को इस टाइम पे बंद कर देंगे और आंच को करेंगे धीमा और सिर्फ एक सीटी आने देंगे, क्योंकि इसमें हमें पानी नहीं ऐड करना है, तो सिर्फ एक ही सीटी आने देंगे और गैस को बंद कर देंगे। तो बस हमारी सिंपल सी खड़े मसाले की सब्जी आलू के साथ बनके तैयार हो जाएगी झटपट। तो गाइस प्लीज़ ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिए, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ये वीडियो भी शेयर करिए। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.